कुछ न कुछ बना के देद देती हूँ, रैसे मेरे मायन में चल रहा था, आलू का एक पुछती बढ़ा नास्ता होता है, जो मेरे बुच्चो को पसंद आता है, आज है संडे का दिन, तो राधे राधे दोस्तो, सुबह का टाइम हो रहा है, और मैं दूढ लेके आचुकी लेकिन मेरी सातना हमेशा ऐसा ही होता है, जिस चीज की मेरे कोई तयारी नहीं होती है न, वो चीज मेरे साथ होई जाती है, तो क्या हुआ है, जैसे मैं दूढ लेकर आई हूँ, पहरे तो मैंने दूढ को छान लिया है, चलिए आगे बताती हूँ, रात में मेरा सुबह के बनाशने में क्या मैंने डिसाइड हुआ था एचली कल क्या हुआ था जैसे मार्केट गई थे मेरे हजबेंड तो वहाँ से सब जब लेकर आए थे इन्हें बुट्टे मिल गए थे यह बुट्टे लेकर आए थे और मैं आपको बता हूँ रात ना मैंने देडर रात तक काम कि अच्छे से अपने काउंटर के नहीं सफाई तो कर दी बागी ना सामान वामान अपनी अपरी जगा शिप्ट नी कर पाई थी बहुत नीद भी आ रही थी और हाथ तो पेरों में दर्द होने लगा था बैठे बैठे आंखों में पानी चलने लगा था सोचा सुबा उठके कर लोगी और फिर ना सुबा भी ने उठा गया मेरे से बहुत लेट उठी मैं और उठने के बाद फिर घर का वोई जाडू पोचब अगयरा कर असर्द होके आई ती अभी तो सर भी ने खुलाया मेरा और आने मिना मुझे यहाँ पर लगबग कोने आट बच चुके हैं तो अब मैं नाश्टे के लिए बिल्कुल लेट हो चुकी हूं अब मुझे समझनी आ रहा है कि मुझे जल जल्दी से नाश्टे को किस तरीके से मतलब तयार करना है सबसे पहले में बुट्टे रग देती हूं और एक साइड मैंने दूद रगती है क्योंकि पूजबी घर में खतम हो चुकी है संड़े होने के वज़े से बच्चे भी सोके नहीं उठे हैं छुट्टी के दिन थोड़ा सा अराम सी उठाते हैं बच्चों को जल्द बाजी नहीं करते बच्चों के साथ क्योंकि रोजतो सबेरा उठी जाते हैं तो उठ जाएंगे तक बच्चे आई जाएगे उपर उठके ना दोगे तो मैं जल्दी से बना दू तो मैंने पौने आठ बजे आपको बताए ना मैं उपर ही आई थी पौने आठ बजे आज मैंने अपने चूला ओन किया है और आठ बज तक मुझे हाँ पर यह थोड़ा सा नास्त भी बनाना है क्योंकि भोग भी लगाना पड़ता है तो पहले तो मैंने यह बुट्टे रगती हैं और दूध्य बुट्टे थे बहुत ही ज्यादा मीठे लगे हैं खाने में देखे इस तरीके से बस इनको कुमाते वे मैंने अच्छा सा इनको भून के तियार कर लिया है मेरे पास साम कोई खराब थोड़ा ही नहीं थे कि लुबाल के दो रखा था चीला भी मैंने आपके सामने ही हैं अब मैं सोचीटी भोग में चले आलू का भी कुछ न कुछ बना के दे देती हूं रैसी मेरे माइन में चल रहा था आलू का एक पुहती बढ़या नास्ता होता है जो मेरे ब पना देती हूं ताकि दो-दो चार-चार एक पकोड़े से टाइए एक ऐसे में आ जाए तो जैसे ही मैंने पांच-्छे अलूलीय तही बीडिया है और आपको मेरी वीडियो कि नजर आने लगा होगा इस टाइम घर में आफ़ात उतर चुकी है अगरो नास्ते के लिए जैसे मैंने धन्या काट लिया है नोह्ती हट्री मिर्च चांण के डालना है उसके बाद हाज हल्की सी हल्दी हल्का से नमाख और हल्की सी मिर्च डालेंगे इस दा नहीं जाद है उतुक्छी थोड़ा जल्दी में बना रहे हूं और हमेशा मतलब ऐसे यह हैं कि हम कीशी रेसि चुल से बनी नी सकते है पूरी तैयारी की साहत, कढ़ाई में मैंने तेल पही अच्छी सी गरम कर लिया है, जब तक तक मैंने इस heb इसकी तैयारी की ना, तो टेल बहुत ही अच्छे सी गरम हो चुका था बस वैसे तो इसको थोड़ा सा रेष्ट दिया जाता है बेशना डालने के बाद मेरे पास टाइम नी था मैंने इसको डो मिनट के लिए ऐसे ही फेट लिया है तो अच्छी सी तयार हो चुका है अब तेल ना बहुत जादा गरम हो रहत यसे यकीन मानीए वीडू के अंड में कलिप दिखाती हूँ आपको जब मैं इंको काटके बनाती हूँ मतलब आलू को कच्छे काटके बनाती हूँ मेरी सासो माघ को कम ही पसंद आते है अंदर तक इनमे एक टेल सा भर जाता है। और जब आज मैंने यह बना के दी ना मुह पसंद आई और अच्छा लगता है जब बड़ों को पसंद आया फिर घर में सभी को पसंद आदे कोई भी आप खाना बनाए तो बहुत ही सिंपल वह में बना है और बहुत ही टेश्टी बना है तो इस अच्छा नास्ता मेरे लिए क्या हो सकता है एक साइड मैंने चाय बना ल आली की हलकी सी इंपे क्रिस्पी सी बन दिया बेसं की अच्छे से बेसा नहीं चड़ा है थोड़ा-थोड़ा सई चढ़ रहा है और एदम खिले यह हमारी आलु बजिया या फिर आलु के पोड़े हम तुन को देखें पोड़े हम बहुत त्यार हो चुकिए चाइए पीने का बितों कर रहा है ना बहुत लेट हो चुकिए लगबग में सब्सक्राइब अब मैं बोली हूँ साड़े आटी बज चुके हैं मेरी सासुमा भी आ चुकिए थोड़ी पकोड़े निकालके मैंने भोग में दे दी और उनको भी दे दी अब मैं हाँ पे अपना थम्नेल बना लेती और वीडियो का एंट कर देती हूँ देखे देखते की साथी लग रहा है चाय की जल्दी है जल बाजी वैसे हैं तो यह काम मैं अपने हस्बन को दे देती हूँ कभी-कभी अपने बच्चों को दे देती हूँ तो उनकी मज़ा खतम होने का नामी नहीं लेती है और वो सही तरीके से वीडियो को ना एंड भी निकरने देते हैं तो रादे रादे द बाद में मिलती हूँ एक कि लिप बोलत है ना मैंने आपसे बाद में दिखाती हूँ यह देखिए जबकि मेरी सासुमान अतला भूना खाना पसंदरी करती है और वो इनको बहुत अच्छे से खा रही है और हम खाते हैं पूरा स्टेंडर में बैठ के कभी मैट को नीचे ब खाने के लिए तो हम चार देने हाँ पर दिखाई दे रहे हैं और बेटा भी तक सोके नहीं उठाए हैं